हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। आज हम बात करेंगे अपने टॉपिक Question Tags के बारे में। बहुत ही इजी और बहुत ही शॉर्ट टॉपिक है और बड़ी बेहतरीन ढंग से कवर करेंगे। इसके बाद आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख लिया तो, ठीक है ना। बड़ी शॉर्ट ट्रिक में कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ऐसा देखेंगे, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने ये टॉपिक देख लिया उसके बाद में इसके जस्ट बाद में आपको 25 MCQs मिलेंगे, 25 क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है ना। सोल्यूशन साथ में मिलेगा, ठीक है ना। तो उसको आप लगा सकते हैं, यहाँ से आपको आई बटन में यहाँ पे लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक दे दिया जाएगा, ठीक है ना। चलिए देखते हैं ये होते क्या हैं Question Tags, ठीक है। It is used in spoken English, ये स्पोकन English में यूज़ होता है। व्हेन यू वांट, जब आप चाहते हैं समवन टू एग्री और डिसएग्री, किसी को आप सहमत या असहमत करना चाहते हैं, कोई आपसे जानना चाहते हैं कि वो आपके साथ बात से सहमति रखता है कि नहीं रखता है, ठीक है, तब हम Question Tag इस्तेमाल करते हैं। अब जो इसका सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट है वो ये है कि अगर अपना स्टेटमेंट जो सेंटेंस है अगर वो पॉजिटिव है तो अपना Question Tag कैसा होगा, नेगेटिव, ठीक है। अगर अपना सेंटेंस स्टेटमेंट नेगेटिव है तो Question Tag कैसा होगा, पॉजिटिव। बस ये चीज़ ध्यान रखना, थर्टी परसेंट क्वेश्चन आप यहाँ से ही सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि अपना पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो question tag negative, negative statement है तो Question Tag पॉजिटिव। जैसे देखिए, यू आर विराट, तुम विराट हो, आर एंट यू, नहीं हो क्या, वापस क्या पूछा, आर एंट यू, नहीं हो क्या विराट, ठीक है ना। तो ये आर एंट यू जो आया है ये Question Tag है और ये नेगेटिव आया है, sentence positive, question tag negative. फिर देखिए, ही इजंट रोहित, तो इज ही, क्योंकि ये नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव आ गया, मतलब हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना, नॉट लगाना, सब्जेक्ट लिख देना, खत्म, बस, ठीक है। अब देखिए विद ऑक्सिलरीज यानी हेल्पिंग वर्ब, अगर हेल्पिंग वर्ब है सेंटेंस में तो हमें कैसे इस्तेमाल करना वो देखिए। फिर देखेंगे कि अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं आई है तो कैसे Question Tag बनाएंगे, ठीक है, वो भी देखेंगे। तो देखिए, you have got a car, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है हैव, क्योंकि मेन वर्ब पड़ा है गॉट, तो हेल्पिंग वर्ब क्या होगी, हैव। तो क्योंकि ये सेंटेंस अपना कैसा है, पॉजिटिव है, तो Question Tag नेगेटिव होगा ना, तो देखो हैवंट you, सब्जेक्ट लिख दिया यू, ठीक है ना। We were waiting at the hospital, तो देखिए वर अपनी हेल्पिंग वर्ब है, सेंटेंस पॉजिटिव है तो वरंट वी, ठीक है ना, we subject लिख दिया, कोई समस्या नहीं। फिर देखिए they have been to Jaipur, तो हैव लिखा हुआ है ये है ना, एब्रीविएशन करके शॉर्ट में लिखा हुआ है, तो हैव है तो क्योंकि ये पॉजिटिव तो नेगेटिव बनेगा, हैवंट दे, ठीक है। फिर देखिए शी इज़ इंडियन, वो क्या है, इंडियन है, तो इज़ आया तो इजंट सी, नहीं है क्या इंडियन, ऐसे, ठीक है। दे आर वर्किंग टुमारो, तो हेल्पिंग वर्ब आर है, पॉजिटिव सेंटेंस, नेगेटिव बनना तो आरंट दे, ठीक है। It was cold yesterday, was helping verb है अपना, तो वाजंट इट, ठीक है, इट सब्जेक्ट इट लिख दिया, ठीक है ना। अब देखते हैं अगर अपने पास ऑक्सिलरीज यानी हेल्पिंग वर्ब्स नहीं हो तब हम क्या करेंगे। तो देखिए आपके पास तीन ऑप्शन बचते हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन के अंदर हेल्पिंग वर्ब्स नहीं है तो क्या, या तो आप डजेंट लिख सकते हो, या डोंट लिख सकते हो, या डिंट लिख सकते हो।
डोंट, डोंट लिखते हैं जब आपके पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो और सब्जेक्ट अपना कैसा हो, प्लूरल हो, ठीक है। डजंट तब लिख सकते हैं जब आपके पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो और सब्जेक्ट आपका जो क्या हो, सिंगुलर हो, ठीक है। और डिंट तब लिखते हैं जब आपके पास वर्ब की सेकंड फॉर्म हो, ठीक है। सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये ध्यान रखना, डोंट और डजंट तब लिखोगे जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी। डोंट तब आएगा जब सब्जेक्ट प्लूरल, डजंट तब आएगा जब आपका सब्जेक्ट सिंगुलर, और डिंट आपके लिए आएगा वर्ब की सेकंड फॉर्म के लिए। डन, क्लियर। अब देखिए कुछ question. They play cricket on Sundays. यहाँ पे हमने देखा प्ले वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब इन दोनों में से कुछ आना है, ठीक है। सब्जेक्ट हमने देखा कि यहाँ पे है दे, दे प्लूरल है, इसका मतलब डोंट आएगा, तो डोंट दे लिख दिया, ठीक है। फिर देखिए she plays cricket on Sundays. अब देखिए हमने देखा प्लेज लिखा हुआ है, सब्जेक्ट अपना सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर है, ठीक है ना। तो हमने देखा अगर सब्जेक्ट सिंगुलर तो डजेंट आएगा, डजेंट सी, ठीक है, खत्म। अगला देखिए they played cricket on Sundays. अब यहाँ पे हमने देखा अच्छा सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब डेंट आएगा, सब्जेक्ट अपना दे है तो हमने लिख दिया डेंट दे। ये सारे सेंटेंस कैसे थे अपने पॉजिटिव, तो सारे Question Tag कैसे बने नेगेटिव, ठीक है ना। इधर दो एग्जाम्पल और है, देख लीजिए। We went to park last night, हम पिछली रात को पार्क गए। हमने देखा अच्छा सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब डेंट आएगा, डेंट ही। फिर देखिए he had forgotten his watch, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए हैड आया, हेल्पिंग वर्ब है तो हैडंट कर देना, इसमें तो कोई समस्या नहीं थी, ठीक है ना, हेल्पिंग वर्ब आई हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अब शॉर्ट फॉर्म यानी एब्रीविएटेड फॉर्म, ये भी ध्यान रखना आपको कि किसकी फॉर्म शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, ठीक है। सब इजी है, बहुत इजी है, लेकिन तीन फॉर्म से आपको ध्यान रखनी है। जैसे इज़ नॉट का तो इजेंट बना, आर नॉट का आरंट बना, यहाँ पे ए है, ठीक है ना, ध्यान रखना यहाँ पे क्या है ए, ठीक है ना, आरंट। आपको सिर्फ तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। पहला ये, जहाँ पे भी आपको एम मिलेगा तो एम नॉट का होता है आरंट, ये दिमाग में रखनी है आपको। दूसरी चीज़ क्या रखनी है, शेल का क्या होता है, शेंट होता है, ये ध्यान रखना, एस एच ए फिर अपोस्ट्रोफी फिर टी, ठीक है ना, S H A N apostrophe T. और एक विल का ध्यान रखना, बस ये चीज़ें आपको दिमाग में रखनी, तीन चीज़ें, इसके बाद सब क्लियर है। बाकी सब वर नॉट का वरंट, डज नॉट का डजेंट, हैज़ नॉट का हैजेंट, ठीक है, डिड नॉट का डेंट, डू नॉट का डोंट, वॉज नॉट का वॉजंट, ठीक है, वुड का वुडंट, फिर ठीक है ईजी है, शुड का शुडंट, माइट का माइटंट, ठीक है, बहुत ईजी है। आपको सिर्फ ये तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं इसके कुछ रूल्स जो कि बड़े ही बेहतरीन ढंग से आपको समझने हैं ताकि आप किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं करें, ठीक है। फर्स्ट रूल क्या कहता है, फर्स्ट रूल कहता है अगर अपना जो सेंटेंस हो वो प्रेजेंट में हो, यानी बी की फॉर्म हो, कहने का मतलब अगर उसमें सब्जेक्ट अपना आई हो और आई के साथ क्या आता है आप जानते हो एम आता है, ठीक है। अगर आई के साथ एम लगाया हुआ हो तो आपको क्या करना है, हमेशा आर भरना। हमने बात की कि अगर एम नॉट हो तो आप क्या करोगे, आरंट, ठीक है ना, इसके बारे में हम अभी बात की हमने, ठीक है ना, बस यही बोला गया इस रूल में। तो पहला रूल, पहला क्वेश्चन देखिए, एग्जाम्पल है I am sitting in the class, तो मैं क्लास में बैठा हूँ। तो सीधी सी और सिंपल सी बात है, क्या बात है, एम आया क्योंकि सेंटेंस अपना पूरा पॉजिटिव है, इसका मतलब नेगेटिव Question Tag बनेगा, ठीक है। तो एम का होता है आर, आरएंट करना आपको, आरएंट आई, ठीक है, सब्जेक्ट आई, आई का आई लिख दिया। फिर है am not playing ludo, I am not playing ludo, तो यहाँ पे देखो सॉरी प्लेइंग लिखा है ना, अगर नॉट होना तो ये पॉजिटिव बनता, आर आई बनता है ना, लेकिन इसने बोला है I am playing ludo, तो एम है हेल्पिंग वर्ब, एम जब हो तो आपको क्या करना है, आर एंट आई करना है, ठीक है, आर एंट लिखना है, ठीक है ना। पॉजिटिव था इसलिए नेगेटिव बना दिया, अगर ये यहाँ पे नेगेटिव होता तो यहाँ आर आई लिखते आप, नेगेटिव नॉट नहीं लगाते, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन जो अपना है रूल नंबर सेकंड, जब भी आपको लेट अस यानी लेट्स मिलेगा, शॉर्ट में लिखा है, इसका फुल फॉर्म क्या होती है, L E T let, let us ये होती है, ठीक है ना। इसको एब्रीविएट करके लिख दिया let us, ठीक है, ये हटा दिया और लेट्स बना दिया, ठीक है ना। तो देखिए लेट अस होगा, the tag is shall we बनेगा, क्या लिखोगे टैग में, शैल वी। जैसे देखो let's go to the market, तो आपने सीधा सा कुछ नहीं देखना, आपको शैल वी लिख देना बस। Let us have a tea, तो आपको कुछ नहीं देखना, आपने क्या लिखा शैल वी, ठीक है ना। ऐसे कैसे जब भी आपके पास इंपेरेटिव सेंटेंस हो, अब इंपेरेटिव क्या होते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस वो होते हैं जो वी वन से स्टार्ट होते हैं, जिसमें कोई ऑर्डर हो, रिक्वेस्ट हो, ठीक है ना, उन्हें कहते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होते हैं, उन्हें कहते हैं इंपेरेटिव। तो हमेशा आपका टैग क्या बनेगा, विल यू, क्या बनेगा, विल यू, ठीक है। जैसे देखो open the window, will you, hold this, will you, ठीक है ना, मतलब खिड़की खोलो, खोलोगे क्या, ऐसे, ठीक है, होल्ड दिस पकड़ोगे क्या, ऐसे, ठीक है ना। ये बन गया आपके इसके टैग। अब रूल नंबर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है अपना, जब भी आपका सेंटेंस कैसा हो, रूल नंबर फोर्थ है, थोड़ा और छोटा करना पड़ेगा, है ना। रूल नंबर फोर देखिए, we use an affirmative tag, हमें affirmative and positive tag use करना है after a sentence containing a negative word. अगर सेंटेंस के अंदर कोई भी नेगेटिव वर्ड आ गया, मतलब उसमें नॉट नहीं आया लेकिन नेगेटिव मीनिंग रखने वाला कोई भी वर्ड आ गया है, तो आपको टैग है ना पॉजिटिव यूज़ करना है, अफर्मेटिव यूज़ करना है, ठीक है, पॉजिटिव। जैसे देखो वर्ड कौन से हो सकते हैं, जैसे उसमें नेवर आ सकता है, हार्डली आ सकता है, नोबडी आ सकता है, ठीक है। ये अगर आपको सेंटेंस में दिख जाए ना तो आपको Question Tag कैसा पॉजिटिव यूज़ करना है। जैसे देखो Nobody lives in this house, ठीक है। तो हमने देखा यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब या तो डू आएगा या डज आएगा। ये नो बडी का कॉन्सेप्ट भी आगे के रूल में क्लियर हो जाएगा कि नो बडी आएगा ना तो सब्जेक्ट में आपको दे लिखना है। क्या लिखना है? दे। तो ये दे है ना, तो जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो आपके पास ऑप्शन होते हैं डू और डज, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्योंकि दे आया ना नो बडी की वजह से, इसलिए आपने यहाँ डू लगाया आगे, ठीक है ना। तो क्या लिखा आपने, क्योंकि ये नेगेटिव था आपने पॉजिटिव बना दिया इसको, ठीक है। फिर देखिए we have never liked him, यहाँ पे नेवर आया नेगेटिव, इसका मतलब Question Tag अपना कैसा होगा, Question Tag पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पे हैव है, हैव यू, तो हैव यू लिख दिया, हैवंट यू नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट देखिए when the subject is neither, यहाँ पे ये नीदर नहीं है, ठीक है ना। जब अपना सब्जेक्ट क्या हो, when the subject is no, अपना सब्जेक्ट हो नो हो, नन हो, नो वन हो, नो बडी हो, नथिंग हो, और स्कैसली आ जाए उसमें बेयरली, हार्डली, हार्डली एवर, ठीक है, सेल्डम, नथिंग, ये वाले वर्ड हो तो आपको सब्जेक्ट में हमेशा इट यूज़ करना है। क्या यूज़ करना है? इट। मतलब आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है बस, ये वाली चीज़ें मिले आपको तो आपको सब्जेक्ट में इट यूज़ करना है, ठीक है। नॉर्मली आपको नो वन, नो बडी, नथिंग ये वाले मिलेंगे, ठीक है ना। बाकी ये तो हार्डली, बेयरली, ये तो नेगेटिव मीनिंग रखने वाले शब्द हैं, ठीक है। अब देखना नथिंग बैड हैपेंड, तो यहाँ आपने पहले देखा हैपेंड, इसका मतलब आपको यहाँ पे ये सेकंड फॉर्म में हेल्पिंग वर्ब तो आई नहीं, तो आपको हेल्पिंग वर्ब नहीं आई, सेकंड फॉर्म है। जब वी टू होता था हम क्या लगाते हैं, डिड लगाते हैं ना, तो यहाँ पे हमको डिड यूज़ करना, ठीक है। फिर हमने देखा कि नथिंग आया, मतलब ये क्या नेगेटिव सेंटेंस है, तो डिडंट नहीं आएगा, खाली डिड आएगा। फिर हमने देखा नथिंग होता है ना तो सब्जेक्ट आता है डिड, सॉरी इट आता है ना, तो हमने यहाँ इट लिख दिया, तो सेंटेंस क्या हो गया, डिड इट। फिर देखिए नथिंग एवर हैपन्स, अच्छा हैपन्स है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब या डू आएगा या डज आएगा, तो नथिंग की वजह से सब्जेक्ट क्या बनता है अपना, इट बनता है, तो इट सिंगुलर है इसलिए हमने डज लिख दिया, ठीक है। और दूसरी बात, क्योंकि नथिंग होता है तो सब्जेक्ट क्या लगाना पड़ता है, इट लगाना पड़ता है ना, ही शी वी दे कुछ भी नहीं लगा सकते, क्या लगाएंगे हम, इट, ठीक है। नो आता है तब भी हमारा सब्जेक्ट क्या आएगा, इट आएगा। नो की वजह से सेंटेंस कैसा है, नेगेटिव है, तो इसमें नेगेटिव वर्ड आएगा नहीं, हेल्पिंग वर्ब इज है तो इज इट, ठीक है। फिर देखिए नथिंग वॉज फाउंड, तो देखिए वॉज हेल्पिंग वर्ब पड़ा है, नथिंग नेगेटिव है, तो नथिंग की वजह से सब्जेक्ट इट बना और वॉज का वॉज, तो वॉज इट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अमरजीत हार्डली वर्कड, ठीक है ना, हार्डली यानी मुश्किल से ही काम करता है वो, तो देखिए वर्कड देखा हमने, अच्छा हेल्पिंग वर्ब है नहीं, वर्कड सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब डिड आना है। फिर हमने देखा अच्छा हार्डली आया, नेगेटिव वर्ड है, तो ये पॉजिटिव में बनेगा, मतलब नॉट नहीं आएगा, इसलिए डिड का डिड। फिर हमने अमरजीत, अमरजीत क्योंकि क्या है अपना, क्या है एक पर्सन है, व्यक्ति है, है ना, तो इसके लिए प्रोनाउन क्या यूज़ करेंगे, ही यूज़ करेंगे, ठीक है ना। तो हमने लिख दिया डिड ही, ठीक है। फिर देखिए सरला, जब भी नाम है सरला किसी का तो लास्ट में सी आना है, ठीक है। फिर देखिए शेल्डम आ गया, मतलब ये नेगेटिव है, इसका मतलब ये नेगेटिव नहीं बनेगा। फिर हमने देखा विजिट, अच्छा विजिट फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब या डू आएगा या डज आएगा। हमने देखा अपना सब्जेक्ट तो भाई सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर आएगी, इसलिए हमने लिख दिया डज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं, rule number six. If the subject is, अगर अपना सब्जेक्ट क्या हो, एनी वन हो, एनीबडी हो, नो वन हो, नो बडी हो, नन हो, नीदर, एवरीबडी, समबडी, समवन, ठीक है, एवरीबडी, ये वाले हो तो आपको हमेशा टैग में क्या यूज़ करना है, दे यूज़ करना है। क्या यूज़ करना है, दे। जैसे देखो nobody asked for me, nobody, nobody देखते ही पीछे तो हमें दे लिखना ही है, ठीक है। ये दिमाग में रख लीजिए कि आपको लास्ट में क्या लिखना, दे लिखना, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड फॉर्म है, ठीक है, तो सेकंड फॉर्म होती है, हेल्पिंग वर्ब नहीं होती, सीधी सेकंड फॉर्म है, तो आप क्या लिखोगे, डिड लिख दिया आपने, ठीक है ना, डिड दे. अच्छा, क्योंकि ये नो बडी की वजह से नेगेटिव था तो ये पॉजिटिव ही बनना था, तो डिड दे पॉजिटिव बन गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए नीदर ऑफ देम एक्सप्लेन्ड, तो ये देखिए एक्सप्लेन्ड क्या अपनी सेकंड फॉर्म, इसका मतलब डिड आना है, तय है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव वर्ड है ये नीदर, ठीक है ना, नीदर नेगेटिव वर्ड है तो डिड का डिड, क्योंकि नीदर की वजह से यहाँ पे क्या बना अपना दे सब्जेक्ट, ठीक है। फिर देखिए I don't suppose anyone will help us, तो देखिए इसका यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं है, अपना यहाँ से शुरू होता है any one will help us, तो एनी वन की वजह से अपना क्या बना यहाँ पे दे सब्जेक्ट बना, ठीक है, विल का विल लगा दिया, क्योंकि ये नेगेटिव है तो हमने विल दे लगा दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एवरीबडी हैज़ लेफ्ट, ठीक है, तो यहाँ पे हैज़ लेफ्ट लिखा हुआ है और एवरीबडी, एवरीबडी आया तो हमें सब्जेक्ट क्या लिखना, दे लिखना, हमने लिख दिया दे। फिर क्योंकि ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव बनेगा, क्योंकि हैज़ का तो हैज़ेंट होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट अपना दे है तो हमें यहाँ हैवंट लिखना पड़ेगा, ठीक है ना, क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट रूल है अपना, अगर सेंटेंस में अपने हेल्पिंग वर्ब है ना वो हैव हेल्पिंग वर्ब नहीं हो कि मेन वर्ब के रूप में आए हैव, तो हमको वहाँ पे डू यूज़ करना है। क्यों यूज़ करना है, डू, मतलब वहाँ पे हमें हैवंट नहीं लिखना है, डोंट लिखना है या डिंट लिखना, ऐसा कुछ लिखना है। जैसे देखो यू हैव अ स्कूटी, ठीक है, आपके पास एक स्कूटी है, तो यहाँ पे देखिए हैव हेल्पिंग वर्ब नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मेन वर्ब नज़र आ रही है क्या, नहीं है, सब्जेक्ट है, वर्ब है, ठीक है, अ स्कूटी ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे ये मेन वर्ब आया है। तो जब भी हैव मेन वर्ब हो तो पता करिए यू है, क्योंकि यू अपना क्या, ये सेंटेंस पहले देखिए पॉजिटिव है कि नेगेटिव, हमने कहा सेंटेंस पॉजिटिव है मतलब नेगेटिव बनेगा, ठीक है। फिर हमने देखा यू है यहाँ प्रोनाउन, तो यू तो आना ही है, तो यू प्लूरल है तो डजेंट नहीं आ सकता, डोंट आएगा, ठीक है, डोंट लिख दिया, डोंट यू, ठीक है। नेक्स्ट देखिए she had a एंटीक ज्वेलरी, उसके पास एंटीक ज्वेलरी थी, तो यहाँ पे देखिए हैड किसी की हेल्प नहीं कर रहा, हेल्पिंग वर्ब नहीं है, मेन वर्ब है, ठीक है। तो हैड है तो जब भी हैडंट नहीं कर सकते आप, अगर हेल्पिंग वर्ब होता ना तो आप हैडंट कर सकते थे। तो हैड है तो आपने क्योंकि पास्ट में है तो आप पास्ट के लिए सेकंड फॉर्म के लिए क्या चुनते हैं, डिड चुनते हैं, तो डिडंट सी, ठीक है। रूल नंबर एट देखिए, रूल नंबर एट है अपना, ये लास्ट टेन तक रूल है, ठीक है ना। रूल नंबर एट है विथ यूज टू, जब भी आपको सेंटेंस में क्या मिले, यूज्ड टू मिले, तो आप क्या करोगे, didn't in tag, in the tag, tag में डिंट लिख दोगे यूज टू, क्योंकि यूज्ड ऐसा याद रख लो कि ये सेकंड फॉर्म है तो आपको क्या डिंट ही भरना है, ठीक है। You use to work here, तो यहाँ डिंट यू, ठीक है, पॉजिटिव था तो नेगेटिव बना दिया, ठीक है। फिर है he use to have long hair, उसके लंबे बाल हुआ करते थे या रखा करती थी वो, ठीक है, तो यहाँ पे डिंट ही, ठीक है ना, लॉन्ग हेयर, अच्छा ये लड़का है रखने वाला है ना, तो डिंट ही नहीं थे क्या ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट है अगर सब्जेक्ट में अपने देयर इज या देयर आर आ जाए तो देयर का हमेशा लास्ट में देयर ही रखना है, ध्यान रखना, ठीक है। There are many players in the ground, तो यहाँ पे क्योंकि there are many players in the ground, तो ये थोड़ा यहाँ मैंने मिस्टेक मिस प्रिंट कर दिया है, क्योंकि ये सेंटेंस अपना कैसा है, ये पॉजिटिव है ना, तो यहाँ पे नेगेटिव बनेगा, तो क्या बनेगा, आरएंट दे, क्या बनेगा, aren't they, A R E N T, aren't, aren't there, ठीक है, आरएंट देयर नहीं थे क्या वहाँ, ठीक है, नहीं है क्या वहाँ, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये मिस्टेक है, तो यहाँ क्या करोगे आप, आरएंट देयर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिस और दैट इज, जब दिस या दैट हो ना तो सब्जेक्ट आप हमेशा इट लगाओगे, क्या लगाओगे, इट। जैसे देखिए this is my phone, positive है तो ये नेगेटिव बनेगा, हेल्पिंग वर्ब इज है तो इजंट इट, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपना ये टॉपिक कंप्लीट होता है। अब आपको इसकी जो प्ले मतलब नीचे डिस्क्रिप्शन में ना, वहाँ पे आपको इसके 25 क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या वहाँ पे आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके आप बेहतरीन ढंग से प्रैक्टिस करिए, अपना स्कोर देखिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।